मौका था पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह की पुण्यतिथि का। मंच था अलीगढ़ में और नारे थे जय श्री राम के। इस बीच सूबे के डिप्टी सीएम ने 2024 की जंग से पहले अलीगढ़ का नाम बदले जाने को एक बार फिर सियासी हवा दे दी। वो भी तब जब अलीगढ़ के नुमाइश मैदान के मंच पर सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ, भाजपा के चाणक्य अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी, piyushgoyal मौजूद थे। मुस्लिम बहुल अलीगढ़ जिले के एक मंच से हरिगढ़ वासियों कहकर केशव प्रसाद मौर्य ने साफ कर दिया कि 2024 में अलीगढ़ एजेंडे में रहने वाला है। बता दें कि 21 अगस्त को यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय कल्याण सिंह की द्वितीय पुण्यतिथि थी। इस मौके पर देश के गृह मंत्री, प्रदेश के मुख्यमंत्री सहित तमाम केंद्रीय और प्रादेशिक मंत्री कार्यक्रम में शामिल होने के लिए अलीगढ़ आए हुए थे। इस दौरान डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने राम मंदिर को लेकर कल्याण सिंह द्वारा किए गए कामों का उल्लेख किया और अपने संबोधन को खत्म करने से पहले जय श्री राम के नारे के साथ ही हरिगढ़ का नाम लेकर मुद्दा उछाल दिया और कहा, हरिगढ़ वालों बोलो जय श्री राम। केशव प्रसाद मौर्य के इस संबोधन की चर्चा पूरे जिले में हो रही है।
आप ये संकल्प लेकर के जाइए, तीसरी बार माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड बहुमत वाली सरकार बनाने के लिए उत्तर प्रदेश की 80 की 80 लोकसभा सीटों को जिता करके, कमल खिला करके, बाबूजी को सच्ची श्रद्धांजलि देके और दोनों हाथ उठा करके बोलिए जय श्री राम। अरे हरिगढ़ वालों, जरा जोर से बोलिए जय श्री राम।
गौरतलब है कि हिंदूवादी अक्सर अलीगढ़ का नाम बदलकर हरिगढ़ करने की मांग करते रहे हैं। 2021 में जिला पंचायत के चुनाव होने के बाद जब सत्ता परिवर्तन हुआ था, तब जिला पंचायत में अलीगढ़ का नाम बदलकर हरिगढ़ करने का प्रस्ताव भी बनाया गया था। इस दौरान भी इसको लेकर राजनीति भी काफी गरमाई थी, लेकिन इसके बाद ये मामला ठंडे बस्ते में चला गया था। लेकिन केशव प्रसाद मौर्य के इस हरिगढ़ शब्द के बोलने से जिले का नाम बदलने की चर्चा शुरू हो गई है। अब केशव प्रसाद मौर्य के इस संकेत से कयास लगाए जा रहे हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले अलीगढ़ हरिगढ़ हो जाएगा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।